नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत बंद के दौरान एसटी एससी छात्रों पर दर्ज मुकदमे वापस लेंगे Cm Hemant. Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि आदिवासियों, मूलवासियों, दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों को पूरे मान सम्मान के साथ हक और अधिकार दे रहे हैं। यहाँ रहने वालों को आदिवासी मूलवासी की भावनाओं का ख्याल रखना होगा। प्रतियोगिता परीक्षाओं का आवेदन शुल्क माफ करने पर सरकार जल्द निर्णय लेगी। राज्य सरकार द्वारा 2 अप्रैल 2018 को भारत बंद के दौरान एसटी एससी छात्रों पर दर्ज मुकदमे वापस लेने के निर्णय पर आदिवासी छात्र संघ और समस्त आदिवासी मूलवासी संगठन ने मुख्यमंत्री के प्रति आभार जताया और जोरदार स्वागत किया। इस दौरान उन्होंने संबोधित करते हुए कहा है कि आदिवासियों मूलवासियों के साथ पूरी संवेदनशीलता के साथ सरकार खड़ी है। आपका जोश और उत्साह देखकर सरकार को भी ताकत मिलती है। झारखंडी हमेशा से स्वाभिमानी रहे हैं। मुख्यमंत्री ने छात्र छात्राओं से कहा है कि आप पढ़ाई पर पूरी तरह ध्यान रखें। आपको प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी से लेकर विभिन्न कोर्सेज को करने के लिए सरकार की ओर से आर्थिक मदद की जा रही है। Jharkhand में दीपावली पर सिर्फ दो घंटे ही फोड़ सकेंगे पटाखे। राज्य में दीपावली के दिन मात्र दो घंटे के लिए ही पटाखा फोड़ सकते हैं। राज्य में हवा की गुणवत्ता को देखते हुए दीपावली के दिन रात आठ बजे से दस बजे तक ही पटाखा छोड़ने की अनुमति प्रदान की गई है। इसको लेकर राज्य प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि राज्य की हवा ज़्यादा प्रदूषित नहीं है। निर्धारित मानकों के अनुरूप हवा की गुणवत्ता होने की वजह से राज्य में दीपावली के दिन दो घंटे के लिए पटाखा फोड़ने की अनुमति होगी। इसके अलावा ध्वनि प्रदूषण को लेकर भी बोर्ड की ओर से दिशा निर्देश दिया गया। बोर्ड ने कहा है कि सभी इलाकों में 125 डेसिबल से कम आवाज़ वाले बेचे और पटाखे फोड़े जाएंगे। छठ के दिन सुबह छः बजे से लेकर आठ बजे तक ही पटाखा फोड़ा जा सकता है। बोर्ड की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि निर्धारित समय के बाद अगर कोई पटाखा फोड़ता है तो प्रशासन उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगा। Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी परीक्षा 27 से 29 नवंबर तक। Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी की परीक्षा 27 से 29 नवंबर तक होगी। Ranchi के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इसकी तिथि की घोषणा कर दी है। प्रवेश पत्र की तारीख आयोग जल्द ही जारी करेगा। आयोग ने श्रुत लेखक व स्क्राइब के लिए फॉर्म भी जारी किया है। इससे संबंधित अभ्यर्थियों को 17 नवंबर तक भर कर आयोग को देना होगा। ऐसा नहीं करने पर उन्हें बिना इसके ही परीक्षा देनी होगी।
पीएम मोदी के कार्यक्रमों की तैयारियों को लेकर खूंटी पहुँचे बाबूलाल मरांडी। जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खूंटी आगमन के कार्यक्रमों को लेकर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी खूंटी पहुँचे। उन्होंने पार्टी कार्यालय में जिला के प्रमुख पदाधिकारी व सक्रिय कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं को कार्यक्रम की सफलता को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश भी दिया। उन्होंने कहा है कि खूंटी जिले के सभी 536 बूथों से कार्यकर्ताओं का प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में उपस्थित रहना सुनिश्चित किया जाना चाहिए। उन्होंने तैयारियों की समीक्षा भी की है। बैठक में शामिल भाजपा के क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र ने कहा है कि खिलाड़ी हो या किसान, नरेंद्र मोदी सबकी सुनते हैं। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम हर व्यक्ति शामिल हो, इसका प्रयास किया जाना चाहिए। Ranchi में Cm Hemant ने नेहरू पार्क का किया उद्घाटन। समय के साथ जर्जर हो चुका राजधानी Ranchi का नेहरू पार्क अब नए कलेवर में नजर आ रहा है। इस पार्क की सूरत बदल गई है। गुरुवार 9 नवंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जीर्णोद्धार के बाद एचईसी स्थित इस नेहरू पार्क का उद्घाटन किया। नगर विकास विभाग के द्वारा करीब 3.38 करोड़ की लागत से तैयार इस पार्क की रौनक देखते ही बन रही है। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और सीएम के सचिव विनय कुमार चौबे ने पंडित जवाहरलाल नेहरू की आदमकद मूर्ति पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें नमन किया। इस मौके पर हेमंत सोरेन के समर्थक में जमकर जिंदाबाद के नारे भी लगाए। Jharkhand मंत्रालय के पास इस पार्क की जर्जर स्थिति को देखकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अगस्त 2020 में यहां आकर निरीक्षण किया था। इसके बाद इस पार्क के जीर्णोद्धार का जिम्मा नगर विकास विभाग के जुड़कों को दिया गया था। Jharkhand में प्रतियोगिता परीक्षा के लिए नहीं लगेंगे कोई शुल्क। Hemant सरकार प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे युवाओं को एक बड़ी सौगात देने की तैयारी में है। इसके तहत राज्य सरकार के द्वारा आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे, यह पूरी तरह से फ्री होगा। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस संबंध में अपने आवास पर आभार जताने आए आदिवासी छात्र छात्राओं को संबोधित करते हुए घोषणा की है। उन्होंने युवाओं को संबोधित करते हुए कहा है कि जेपीएससी और जेएसएससी के द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षाओं के लिए आवेदन शुल्क काफ़ी ज़्यादा होता था, उसे सरकार ने कम करने का काम किया और प्रतियोगिता परीक्षाओं के आवेदन शुल्क को पूरी तरह से माफ़ करने पर सरकार जल्द ही निर्णय लेने जा रही है। जेल अधीक्षक से ईडी ने की पूछताछ। Ranchi जेल के जेल अधीक्षक हामिद अख्तर से गुरुवार को ईडी ने लंबी पूछताछ की है। जेल अधीक्षक से ईडी के गवाहों को जेल से प्रभावित करने, ईडी के अधिकारियों को टारगेट करने से जुड़े मामले में पूछताछ की गई। हामिद अख्तर गुरुवार को दिन के करीब 11 बजे ईडी के Ranchi जोनल ऑफिस पहुँचे थे, जहां तकरीबन सात घंटे तक एजेंसी के अधिकारियों ने हामिद अख्तर से पूछताछ की है। मिली जानकारी के अनुसार जेल अधीक्षक हामिद अख्तर जेल के मुलाकातियों की लिस्ट लेकर ईडी दफ्तर पहुँचे थे। मुलाकातियों में उनके नाम शामिल थे जिन्होंने जेल में बंद मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी प्रेम प्रकाश और कोलकाता के कारोबारी अमित अग्रवाल से मुलाकात की थी।
Jharkhand स्थापना दिवस की तैयारी में जुटे Hemant सरकार। Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर Hemant सरकार कई सौगात देने जा रही है। इसे लेकर गुरुवार 9 नवंबर को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Jharkhand मंत्रालय में राज्य के आला अधिकारियों के साथ बैठक की। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की मौजूदगी में हुई इस बैठक में विकास आयोग समेत राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के सचिव भी मौजूद थे। इस बैठक में राज्य स्थापना दिवस समारोह की तैयारियों और आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तीसरे चरण की शुरुआत की समीक्षा की गई। बैठक में स्थापना दिवस को भव्य एवं आकर्षक ढंग से मनाने के लिए राज्य एवं जिला स्तर पर की जा रही तैयारियों की समीक्षा की गई और अधिकारियों को निर्देश दिए गए। बता दें, बैठक के बाद Jharkhand मंत्रालय में पत्रकारों से बात करते हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि पीएम का Jharkhand में स्वागत है और वह कहीं भी जा सकते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है। उन्होंने कहा है कि स्थापना दिवस पर राज्य की जनता को बताने के लिए कई उपलब्धियां हैं। अधिकारी तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटे हुए हैं। Jharkhand कांग्रेस में मतभेद, प्रदेश अध्यक्ष की बातों से असहमत हुए मंत्री। Jharkhand कांग्रेस में इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। एक तरफ जहां प्रदेश अध्यक्ष कह रहे हैं कि अधिकारी काम नहीं करना चाहते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उनके ही मंत्री कहते हैं कि अगर अधिकारी काम नहीं कर रहे हैं तो तमाम तरह की योजनाएं लोगों तक कैसे पहुंच रही है। उन्होंने उन योजनाओं के नाम भी बताए जिसका लोग लाभ उठा रहे हैं। Jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर से जब यह मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, बेरोजगारी भत्ता, छात्र छात्राओं के लिए छात्रवृत्ति योजना को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा है कि हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं, लेकिन राज्य के अधिकारी काम नहीं करना चाहते। बावजूद इसके अपने प्रयासों से गठबंधन की सरकार जनता से किए वादों को पूरा करने की ओर बढ़ रही है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष ब्यूरोक्रेसी को लेकर भले ही विकास के प्रति रुचि नहीं दिखाने वाले अधिकारी के रूप में रखते हों, लेकिन उनकी ही पार्टी के मंत्री बादल पत्रलेख की सोच प्रदेश अध्यक्ष से पूरे 360 डिग्री उलट है। हजारीबाग से पकड़े गए आतंकवादी की कोर्ट में पेशी। Jharkhand एटीएस की कार्रवाई में पकड़े गए दो आतंकियों में से एक आतंकी नसीम को कोर्ट में पेश किया गया। गुरुवार को कड़ी सुरक्षा के बीच नसीम को विशेष न्यायाधीश के स्पेशल कोर्ट लाया गया। सुरक्षा के मद्देनजर आतंकी के चेहरे को ढक दिया गया था। नसीम उर्फ मोहसिन हजारीबाग का रहने वाला है। एटीएस की टीम ने गुरुवार को कोर्ट में पेश किया, जहां पर विशेष न्यायाधीश प्रभात कुमार शर्मा ने उसे जेल भेजने का फैसला सुनाया। इसके बाद उसे Ranchi के होटवार जेल भेज दिया गया। वहीं दूसरा आतंकी आरिज हसनैन को बुधवार को कोर्ट में पेश किया गया था, जिसके बाद उसे होटवार जेल भेज दिया गया था। आरिज हसनैन Jharkhand के गोड्डा जिले का रहने वाला है।
रातू सीओ रिश्वत लेते गिरफ्तार। राजधानी Ranchi में एंटी करप्शन ब्यूरो के द्वारा बड़ी कार्रवाई की गई है। Ranchi के रातू सीओ प्रदीप कुमार सहित तीन लोगों को एसीबी की टीम ने रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। रातू सीओ प्रदीप कुमार को एक व्यक्ति से जमीन के मामले में पच्चीस हजार रुपये रिश्वत लेते गिरफ्तार किए गए। रिश्वत मामले में रातू अंचल कार्यालय के कर्मचारी सुनील कुमार और एक दलाल को भी गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद सीओ प्रदीप कुमार के इंद्रपुरी रोड नंबर एक स्थित घर में छापेमारी भी की गई है। मिली जानकारी के अनुसार एंटी करप्शन ब्यूरो को एक व्यक्ति के द्वारा यह शिकायत मिली थी कि रातू सीओ अपने कर्मचारी और एक दलाल के माध्यम से एक जमीन के मामले के लिए पचास हजार रुपये रिश्वत की मांग कर रहे हैं। धनतेरस का जाने शुभ मुहूर्त। धनतेरस कार्तिक कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि को मनाई जाती है। इस बार त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर को ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से आरंभ होगा, जो 11 नवंबर को दिन के एक बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। धनतेरस पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर छब्बीस मिनट से सात बजकर बाईस मिनट तक रहेगा, जबकि खरीदारी का शुभ मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से लेकर अगले दिन दोपहर एक बजकर संतावन मिनट पर रहेगा। पंडित के अनुसार शुक्रवार को सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक राहु काल है। धनतेरस पर सोना चांदी, लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति, धनिए के बीज और झाड़ू खरीदना शुभ होता है। Jharkhand स्थापना दिवस पर सीएम देंगे करोड़ों की सौगात। Cm Hemant सोरेन ने 15 नवंबर को आयोजित होने वाले Jharkhand स्थापना दिवस समारोह और आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम को लेकर चल रही तैयारियों की उच्च स्तरीय समीक्षा की है। इस दौरान अधिकारियों को अहम निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने राज्य स्थापना दिवस समारोह में लॉन्च की जाने वाली नीतियों, योजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास, परिसंपत्ति वितरण और अन्य कार्यक्रमों की विस्तृत जानकारी ली। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि एक विजन के अनुरूप सभी कार्यक्रम तय किए जाएं, ससमय सभी व्यवस्थाएं पूरी कर ली जाए। इस दौरान अधिकारियों ने समारोह के मिनट टू मिनट से उन्हें अवगत कराया। इस मौके पर अबुआ आवास योजना और मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना का भी शुभारंभ होगा। करोड़ों की योजनाओं की सौगात दी जाएगी। Jharkhand निर्यात नीति, Jharkhand एमएसएमई नीति, Jharkhand स्टार्टअप नीति और Jharkhand आईटी डाटा और बीपीओ प्रमोशन नीति लॉन्च की जाएगी। वहीं उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, विकास आयुक्त सह अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार शामिल थे। गुमला में यात्रियों से भरी गाड़ी पलटी, तीन की मौत, कई घायल। गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड में सड़क हादसा हुआ है। एक टाटा मैजिक गाड़ी पलट गई, इससे तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि एक दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। घायलों का इलाज चैनपुर व गुमला अस्पताल में चल रहा है। जानकारी के अनुसार चैनपुर साप्ताहिक बाजार से डोका पाट जाने के क्रम में टाटा मैजिक वाहन छैरिया टांगर के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इसमें बिरसू असुर की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि मरियानुस असुर और एक बच्चे की गुमला सदर अस्पताल में इलाज के क्रम में मौत हो गई।
एक दर्जन लोग घायल हैं। इसमें सात लोगों की हालात गंभीर है, उन्हें गुमला सदर अस्पताल रेफर किया गया है। गढ़वा के मझिआंव में लगी भीषण आग। Jharkhand में गढ़वा जिले के मझिआंव प्रखंड मुख्यालय से महज दो किलोमीटर उत्तर में कॉलेज के बगल में स्थित सड़क निर्माण कंपनी के हॉट मिक्सिंग प्लांट में गुरुवार को अचानक आग लग गई। आग का गुबार करीब चार किलोमीटर दूर तक देखा गया। पड़ोस का गांव पूरी तरह धुआं धुआं हो गया। गांव में कुछ भी देख पाना मुश्किल था। लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। बताया जा रहा है कि आग लगते ही मिक्सिंग प्लांट के ऑपरेटर और चार मजदूर जान बचाकर भागे। इसी दौरान कंपनी के कर्मचारियों तथा मझिआंव थाना ने गढ़वा दमकल विभाग को फोन किया। इसके बाद दो बजे दमकल विभाग की गाड़ी आई और आग पर नियंत्रण करने की कोशिश शुरू की। टेट पास पारा शिक्षक ग्यारह को झामुमो कार्यालय का करेंगे घेराव। Jharkhand राज्य टेट सफल सहायक अध्यापक समन्वय समिति के आह्वान पर टेट पास पारा शिक्षक 11 नवंबर को झामुमो कार्यालय का घेराव करेंगे। समिति के प्रदेश संरक्षक प्रमोद कुमार ने बताया है कि टेट पास पारा शिक्षक उनासी दिनों से लगातार आमरण अनशन सह धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके बाद भी आज तक सरकार की तरफ से कोई भी बुलावा नहीं आया है और न ही सरकार के द्वारा वेतनमान की मांगों पर विचार किया गया। इससे टेट पास पारा शिक्षक में भारी आक्रोश है। टेट पास पारा शिक्षक सरकारी शिक्षक बनने की एनसीटीई और एनईपी की गाइडलाइन को पूरा करते हैं। उन्होंने बताया है कि टेट संगठन के सदस्यों ने सभी विधायकों और मंत्रियों के आवास पर जमकर लगातार वेतनमान की मांगों को पूरे साक्ष्य के साथ रखा। सभी ने वेतन मांग की मांगों को जायज बताया और इसे दिलाने का भरोसा भी दिलाया। मुख्यमंत्री तक वेतनमान की मांग को संगठन ने पहुंचाया, लेकिन फिर भी किसी प्रकार से सरकार के द्वारा पहल नहीं होने के कारण टेट पास पारा शिक्षक अपने आप को छला हुआ महसूस कर रहे हैं। एफआईएच महिला हॉकी जूनियर विश्व कप में Jharkhand की तीन खिलाड़ी चिली के सैंटियागो में 29 नवंबर से 10 दिसंबर तक आयोजित एफआईएच हॉकी महिला जूनियर विश्व कप चिली के लिए हॉकी इंडिया ने भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम की घोषणा कर दी है। भारतीय जूनियर महिला टीम में Jharkhand के तीन खिलाड़ी रोपनी कुमारी, महिमा टेटे और दीपिका सोरेन को शामिल किया गया है। धन्यवाद।